Hi guys, what's up and welcome back to Gravity Circle. और बहुत दिनों से बहुत दिनों से बच्चों के कमेंट आ रहे थे, आ, सर नया सेशन स्टार्ट कब होगा, सर नया सेशन स्टार्ट कब होगा। बहुत सारे बच्चों के मन में डाउट था कि क्या gravity circle पर mrityunjay pandya सर अपनी परंपरा, प्रतिष्ठा, अनुशासन तोड़ रहे हैं। और जो 2018 से सर ने वीडियोस बनाने चालू किए थे और हर सेशन में नए वीडियोस बनाते बनाते, क्या इस सेशन में gravity circle पर नए वीडियोस नहीं आएंगे? ऐसा कभी हुआ है मेरे प्यारे बच्चों? बिल्कुल नहीं। तो इस बार भी आप लोगों के साथ में एक नई शुरुआत करने जा रहा हूं। आप और मैं मिलकर session 2022 एंड 2023 की पढ़ाई शुरू करने वाले हैं। एंड जैसा आप लोग चाहते हो ठीक उसी तरीके से हम लोग पढ़ाई करेंगे। यानी कि आपके मन में जो सबसे पहला डाउट आएगा कि सर क्या इस बार आप लोग डिलीटेड सिलेबस के हिसाब से पढ़ाओगे? जी नहीं, पूरा एनसीईआरटी को हम डिटेल में पढ़ने वाले हैं, कुछ भी इस बार नहीं छूटेगा। पिछले दो बार से कोविड की वजह से सिलेबस में बहुत चेंजेस आए और हमने पहले बोला कि हम पूरा पढ़ाएंगे, फिर सिलेबस चेंज हो गया, तो अकॉर्डिंग टू स्टूडेंट ही में चला और मैंने सब कुछ उसके अंदर चेंज किया। लास्ट ईयर भी हमने आरंभ बैच गाइज स्टार्ट किया था फॉर हाई लेवल, लेकिन उसके अंदर आप लोग सब जानते हो कि because of Covid and मेरी फैमिली में कुछ ठीक नहीं रहा, वो बैच थोड़ा सा अटक गया। लेकिन उसके बावजूद मैंने जो जी सी थ्री पॉइंट ओ था वो पूरा कंप्लीट कराया अकॉर्डिंग टू एनसीईआरटी, रिवीजन भी पूरा करा दिया है। तो गाइज हम लोग कभी भी ऐसा नहीं हुआ है हमारे साथ में कि हमने जो बोला वो नहीं किया। हाँ, कभी-कभी कुछ प्रॉब्लम आ जाती है, लेकिन उसका मतलब ये नहीं है कि gravity circle पर डेटा अवेलेबल नहीं है। आप जो चैप्टर बोलोगे वो चैप्टर का प्लेलिस्ट आपको gravity circle पर मिल जाएगा। लेकिन पुरानी बातें भूल जाते हैं, जो हुआ सो हुआ, एक नई बिगिनिंग करते हैं और session 2022-2023 को स्टार्ट करते हैं मेरे प्यारे बच्चों। तो क्या हम लोग सब रेडी हैं रॉक करने के लिए? Yeah, that's the spirit. तो गाइस आप लोगों को बस मैं एक रिक्वेस्ट करना चाहता हूं that please come and be a part of our journey. मैं आप लोगों से कुछ भी एक्सपेक्ट नहीं कर रहा हूं इन रिटर्न। मैं आप लोगों को आज तक ना कभी कुछ मांगा है ना कभी कुछ मांगूंगा। बस मैं आपको ये चाहता हूं कि जो मेरी जर्नी है, हम इसे हमारी जर्नी बोले। मैं इसे कभी भी ये शब्द ना इस्तेमाल करूं कि ये मेरी जर्नी है, ये मेरा यूट्यूब चैनल है, ये हमारा यूट्यूब चैनल है, gravity circle आपका है। और ये जो मैं एक नई जर्नी स्टार्ट करने वाला हूं session 22-23 की, ये आप लोगों के बिना इनकम्प्लीट है। तो मैं आप लोगों से बस एक ही रिक्वेस्ट करूंगा कि प्लीज आप इसे दूसरे बच्चों तक भी पहुंचाएं, क्योंकि जैसा मैं हर साल बोलता हूं, मेरा पूरा होल सोल टारगेट ये है कि मैं 11th, 12th और 10th की केमिस्ट्री देश के हर उन बच्चों तक पहुंचा सकूं जहां पर उनके पास में फाइनेंशियल प्रॉब्लम्स है, आज जो चार हजार पांच हजार रुपए का भी कोई ट्यूशन अफोर्ड नहीं कर पा रहा है, जिनके स्कूल्स में बहुत सारी फीस लेने के बाद भी उन्हें अच्छी पढ़ाई नहीं मिल पा रही है, वो बच्चे जो सिर्फ यूट्यूब के बेसिस पर JEE और NEET जैसी एग्जाम्स, ओलंपियाड जैसी चीजें क्रैक करना चाहते हैं, बोर्ड में 95 अबव लेकर आना चाहते हैं, तो मैं उन लोगों के लिए काम करता हूं। देखो, अगर मुझे पैसा अर्न करना होगा तो मेरे पास में एक प्लेटफॉर्म पर जॉब है, मैं वहां से पैसा अर्न कर रहा हूं, तो मुझे पैसे की कोई चिंता नहीं है। इसीलिए गाइस मैं आप लोगों से बोलता हूं कि just trust on Gravity Circle में जो कंटेंट दूंगा वो शायद और कोई ऑर्गेनाइजेशन नहीं देगी, क्योंकि उनको तो बैकएंड में अपनी ऐप पर लोगों को लेकर आना है, तो वो अगर सब यहां दे देंगे तो वहां पर कैसे कोई आएगा। इसीलिए गाइस मैं हमेशा बोलता हूं जस्ट ट्रस्ट। एंड पिछले तीन सालों के जो हमारे रिजल्ट्स हैं वो इसे बोल रहे हैं। हमारे पिछले तीन साल के जो बच्चे वो आज भी आप देखो कमेंट कर रहे हैं कि सर से पढ़ के 96 लाया, सर से पढ़ के 98 लाया, सर से पढ़ के 94 लाया। पहले तो केमिस्ट्री में मैं फेल हो गया था, लेकिन अब मैं 85 लेकर आया। तो क्यों? क्योंकि मैं प्योर कंटेंट प्रोवाइड करता हूं, पूरा एनसीईआरटी प्रोवाइड करता हूं। एंड um, अभी अगर आप लोग गूगल करोगे that top ten YouTube teachers in India, तो उसमें आपको आपके प्यारे मृत्युंजय सर का नाम भी मिलेगा। तो उसके लिए भी मैं आप लोगों को thank you बोलना चाहूंगा। It's all because of you. And नए सेशन में मैं चाहता हूं जोरदार सपोर्ट, मतलब ऐसा सपोर्ट कि फाड़ दे हम लोग, है ना। एक इंडिविजुअल चैनल जिस पर सिर्फ केमिस्ट्री पढ़ाई जाती है और वो इंडिया का नंबर वन चैनल है केमिस्ट्री का, और हम इसे नंबर वन बनाए रखें, हम इसे टॉप पर पहुंचाएं। बस ये मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट करना चाहता हूं। जितना आप सपोर्ट करोगे उतनी जान लगा के मैं पढ़ाऊंगा। तो गाइस चलिए राज पे से पर्दा उठाते हैं। इस साल मैं ऑफिशियली अपने चैनल पर Class 10th का बैच भी शुरू कर रहा हूं, मतलब मैं 10th के स्टूडेंट्स को ही पढ़ाऊंगा। नाम देखो मैंने पता नहीं कैसे लगेंगे आप लोगों को हमारी सीरीज के नाम, लेकिन जो Class 10th की सीरीज है उसका मैंने नाम रखा है द जुपिटर सीरीज. जुपिटर मतलब गुरु, गुरु मतलब आप लोगों जब 10th में आओगे तो आपके ऊपर एक ग्रेस होगा जुपिटर का। जुपिटर की ग्रेस की वजह से, जुपिटर के आशीर्वाद की वजह से मैं ये एक्सपेक्ट करूंगा कि आपकी जो JEE, NEET या किसी अच्छे कॉलेज को पाने की जर्नी है वो यहां पर एक ऑलमाइटी की मदद से शुरू हो और आप लोग अपने ड्रीम को अचीव कर सके। इसलिए class ten series is the Jupiter series for class 10th batch 11th। जो बच्चा 10th क्लियर करके 11th में जा चुका है, आप लोगों के लिए द जुगनू सीरीज, क्योंकि अब वक्त आ गया है जुगनू की तरह चमकने का। ये वो वाला जुगनू नहीं है जो बादशाह बोलता है तेरे प्यार में चमकू जैसे जुगनू, ये वाला सीरीज नहीं है। ये सीरीज वो वाला है जो जुगनू रात में चमकता है। वैसे ही मैं चाहूंगा ग्रेविटियंस, जो ग्रेविटी का क्लास 11th का बच्चा है वो 11th में जाकर अपने स्कूल में अपने कॉम्पिटिटर्स के सामने चमके, इसलिए Jugnu series. And class 12th जो बैच 12th है उसके सीरीज का नाम होगा जैगुआर सीरीज। अब वक्त आ गया है अपने पंजे खोलने का और अपना रुतबा, अपना स्वैग दिखाने का, जस्ट लाइक जैगुआर अपनी पावर दिखाने का, अपने ड्रीम्स को फोड़ने का, क्योंकि 12th के साथ साथ आपको नीट और JEE देना है, आपको अपना बोर्ड देना है और आपको अपने रिलेटिव्स जो एग्जाम के वक्त फोन करते हैं ना, बेटा तेरा रिजल्ट आ गया, कितना परसेंट आया, उनके सामने शो ऑफ करने का कि भाई साहब फोड़ दिया है। तो ये तीन सीरीज गाइस स्टार्ट होने वाली है। पैटर्न क्या रहेगा वो मैं आपको समझा देता हूं। जो हमारी जुपिटर सीरीज रहेगी गाइस वो सेवेंथ मई से स्टार्ट हो रही है। जैसा आप लोग जानते हो Class 10th में केमिस्ट्री के सिर्फ पांच चैप्टर्स हैं एंड हमारे पास में टोटल एक साल का टाइम है। तो हम इस वन ईयर में इस जुपिटर सीरीज के अंदर एक लेक्चर पर वीक अपलोड करेंगे। इस एक लेक्चर को हम मिनिमम वन आवर का रखेंगे, यानी एक लेक्चर में आपको काफी डेटा मिल जाएगा। एंड Class 10th पे एक हफ्ते में एक बार केमिस्ट्री पढ़ना is sufficient. और इसके साथ साथ हम नो डाउट प्रैक्टिस भी करेंगे, पीवाईक्यूज भी करेंगे और सैंपल पेपर्स वगैरह भी करेंगे। मतलब इस जुपिटर सीरीज के अंदर आपको पहले पांचों चैप्टर पढ़ाए जाएंगे, पांचों चैप्टर पढ़ने के बाद आपको क्वेश्चंस कराए जाएंगे, क्वेश्चंस कराने के बाद सैंपल पेपर कराए जाएंगे, सैंपल पेपर कराने के बाद पीवाईक्यूज कराए जाएंगे। यानी जब तक तुम्हारी बोर्ड आएगी तब तक तुमको 10th का पूरा डेटा मिल जाएगा। 10th के बाद में हम बात करते हैं हमारे जुगनूस की। हमारे क्लास 11th के बच्चे क्या बोलेंगे खुद को, हम gravity circle के जुगनू हैं, हम gravity circle के क्या है, जुगनू हैं। तो जो क्लास 11th के मेरे जुगनूस हैं, अब से मैं तुमको जुगनू करके बुलाऊंगा, तो हाय जुगनूस, क्या हाल चाल, राइट। तो जो मेरे क्लास 11 के जुगनू है, तुम लोगों को दो मई से लग जाना है। सेकेंड ऑफ मे को पहला lecture gravity circle YouTube channel पर आ जाएगा। हफ्ते में अभी शुरुआत में हम चार लेक्चर्स रखेंगे, फोर लेक्चर्स पर वीक। एंड ये लेक्चर भी आप मान के चलो मिनिमम एक घंटे के होंगे, एक घंटे से ज्यादा के भी हो सकते हैं। और इस जुगनू सीरीज के अंदर जैसा मैंने आपसे कहा, आप लोगों को मैं पढ़ाता भी चलूंगा एंड साथ साथ में अगर कोई ऐसा लगेगा कि न्यूमेरिकल करवाना है तो वो साथ साथ करा दूंगा। मतलब अब मैं पिछले बार की तरह पैटर्न फॉलो नहीं करने वाला कि सिर्फ थियरी करा दी, क्वेश्चन बाद में कराए, नहीं। इस बार क्योंकि हमारे पास में डिजी बोर्ड का सपोर्ट है, हम कोशिश करेंगे कि कॉन्सेप्ट भी पढ़ें और कॉन्सेप्ट के साथ साथ में कुछ कुछ क्वेश्चंस भी कर लें। मतलब एनसीईआरटी के एग्जाम्पल्स भी हम साथ साथ में कंप्लीट करने की कोशिश करेंगे। And no doubt class 11th में आपको एनसीईआरटी से थोड़ा ज्यादा ही मैं दूंगा, क्योंकि जुगनू में, ये जो जुगनू हमारी क्लास में बैठेंगे, क्या ये सिर्फ क्लास 11th के लिए पढ़ रहे होंगे? नहीं, ये JEE और नीट के लिए भी पढ़ रहे होंगे। तो आपका एक बेसिक फाउंडेशन बनाना जरूरी है। आप अगर जुगनू सीरीज में है तो जुगनू सीरीज वाला बच्चा JEE मेन क्रैक कर सकता है केमिस्ट्री पे, वो नीट के सवाल बना सकता है, वो नीट भी क्लियर कर सकता है साल भर, मुझे इस पर कोई डाउट नहीं चाहिए। और 11 में तो फोड़ के आएगा। और हो सकता है कि आपको मैं इतना अच्छे तरीके से पढ़ा दूं कि आप अपने टीचर्स को बोल सकते हो कि आप ड्रीम इलेवन पे टीम बना लो, ये पढ़ाने का काम तो मैं ही कर लूंगा क्योंकि मैं जुगनू हूं ग्रेविटी का। बहुत बढ़िया, शानदार। इसके बाद हम लोग बात करेंगे जैगवार सीरीज की, जो कि हमारे सबसे खतरनाक बच्चे होने वाले हैं। मैं तुमको जैगवार करके ही बुलाऊंगा। अगर मैं जैगवार बोल रहा हूं तो 12th के बच्चे समझ ले कि मृत्युंजय सर हमारी बात कर रहे हैं। तो मेरे क्लास 12th के जैगवार तुम लोगों का फिफ्थ मई से शुरू कर रहा हूं बैच। एक लेक्चर अगेन एक से डेढ़ घंटे के बीच का होगा, कभी-कभी छोटे लेक्चर्स बनेंगे, लेकिन most of the time one hour से ज्यादा का लेक्चर होगा। तुमको पूरा क्लासरूम वाला फीलिंग दूंगा। जैसा आप बोलते हो ना सर आप व्हाइट बोर्ड पे पढ़ाते थे तो व्हाइट बोर्ड वाला फीलिंग चाहिए, मैं डीजी बोर्ड पे ही पढ़ाऊंगा, लेकिन व्हाइट बोर्ड वाली टेक्निक से कोई रिटर्न नहीं होगा। मैं खुद लिखूंगा, मैं खुद एक्सप्लेन करूंगा, सिर्फ डायग्राम्स की मदद लूंगा। उसके अलावा हम लोग पूरा कंटेंट व्हाइट बोर्ड की तरह ही करेंगे। चार लेक्चर पर वीक आपके भी रहेंगे, क्योंकि आप लोग बोर्ड एग्जाम्स के स्टूडेंट हो, तुम्हारी एग्जाम अगले साल अप्रैल के पहले नहीं होने वाली, मार्च अप्रैल ग्यारह महीने, ग्यारह महीने में पूरा सिलेबस आराम से कंप्लीट हो जाएगा। लल्लू चप्पू टॉपिक्स को छोड़कर हम लोग चार लेक्चर शुरू करेंगे। विद इन द मतलब स्पैन ऑफ टू थ्री मंथ हम लोग देखेंगे कि क्या सिचुएशन बन रही है। अगर हमारा कोर्स अगर फील होगा कि लैग कर रहा है तो हम नंबर ऑफ लेक्चर्स बढ़ा देंगे। वो तो फिर आपको पता ही कि अब अपन ने बैच चालू किया है तो वो तो म्यूचुअल <clears throat> बात करके ही हम लोग कंटिन्यू करेंगे इसको। जब हमें लगेगा स्लो हो रहे हैं तो हम नंबर ऑफ लेक्चर्स बढ़ा देंगे, जब हमें लगेगा फास्ट हो रहे चलने देंगे। भाई रिकॉर्डेड लेक्चर्स है, आपकी इच्छा जब देखना हो देखो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो आप बेसिकली आपको मिलेगा क्या इस पूरे बैच के अंदर? भाई डिटेल्ड वन आवर के लेक्चर्स होंगे। इतने अच्छे एनसीईआरटी के लेक्चर्स आपको ना कभी मिले हैं ना कभी मिलेंगे, दैट्स माय प्रॉमिस. उसके अलावा हम लोग अलॉन्ग विद द लेक्चर्स हम जो चैप्टर पढ़ रहे होंगे उसी के बीच में कॉन्सेप्ट जो आएगा उसी कॉन्सेप्ट के क्वेश्चन वहीं प्रैक्टिस कर लेंगे, एक दो एक दो। And guys that is my promise कि आपको कोई नीड नहीं है किसी ट्यूशन को लगाने की, मत पैसा वेस्ट करो, देयर इज नो नीड, पैसा वेस्ट करने की कोई जरूरत नहीं है। That is my promise to you all. क्यों सर? अगर आपसे बाय चांस कोर्स पूरा नहीं हुआ तो क्या करेंगे? बेटा gravity circle की प्लेलिस्ट देखो, मेरे को एनालिटिक्स से पता चलता है कि जो बच्चा अब 11th में आ गया है, जो बच्चा अब 12th में आ गया है, वो बच्चा ऑलरेडी मेरे पिछले साल के लेक्चर से पढ़ रहा है। मतलब उनने उन्होंने वेट नहीं करा कि मृत्युंजय सर नया बैच कब लाएंगे, उन्होंने बोला हम तो पढ़ना चालू कर रहे हैं, जब आए तब आए। मतलब gravity circle पर आप एक भी ऐसा चैप्टर नहीं है जो आज तक ना पढ़ाया गया हो। कुछ ऐसे चैप्टर्स हैं जैसे कि पॉलीमर हो गया या आपका एनवायरमेंटल केमिस्ट्री हो गया, ये क्या कोविड की वजह से हटा दिए गए थे तो मैंने पढ़ाए नहीं। वो चैप्टर्स तो मैं डेफिनेटली पढ़ा दूंगा। मतलब आप तो कंटेंट की चिंता ही मत करो। अगर आपने gravity circle पर वो सब्सक्राइब का बटन दबा दिया है और अगर आपने मन में ठान लिया कि मृत्युंजय सर ही मेरे केमिस्ट्री के टीचर होंगे, तो फिर मेरी गारंटी ट्यूशन लगाने की जरूरत नहीं है। अगर लगा दिए तो रिफंड मांग लेना, रिफंड मांग लेना, अपने को बिल्कुल पैसे वेस्ट नहीं करने। बस रजिस्टर खरीदो, पेन खरीदो और नेट पैक डला लो। भाई नेट पैक का मैं कुछ नहीं कर सकता, वरना मैं वो भी कर देता, ठीक है। तो बस इतना कर लो और यूट्यूब पर डेडिकेटेडली रोज एक घंटा या वीक में चार घंटे केमिस्ट्री को देना शुरू कर दो, फोड़ देंगे। और गाइस जैसा आप लोग जानते हो साल के बीच बीच में मैं बहुत सारे सरप्राइजेस आप लोगों के लिए लेता आ, लेकर आता रहा हूं, लेकर आता रहूंगा एंड पूरा डेडिकेटेडली मैं आप लोगों के लिए काम करूंगा। एंड बस मैं आप लोगों से बदले में इतना ही चाहूंगा कि आप लोग भी मुझे अपना सपोर्ट दें। All I want is support from your side. और अगर आप लोग मुझे सपोर्ट करते रहेंगे तो मैं मोटिवेटेड होता रहूंगा। गाइस देखो सब पूरा गेम मोटिवेशन का है। आप मुझे सपोर्ट करोगे, आप gravity circle को अपने दोस्तों के साथ शेयर करोगे। गाइस हमेशा ऐसा होता है, Gravity Circle पे तो पता नहीं क्यों ऐसा हुआ, बाकी चैनल्स पर मुझे ऐसा कभी नहीं दिखा, लेकिन ग्रेविटी पर ऐसा हुआ कि अगर बच्चे को मेरा चैनल डिस्कवर हो गया तो वो अपने दोस्तों के साथ शेयर नहीं करता, बोलता मैं इनसे पढ़ लेता हूँ और मैं रैंक मार देता हूँ। अब ऐसा मत करो यार, अब थोड़ा सा तुम्हारे मृत्युंजय सर को भी सपोर्ट करो, क्योंकि जो तुम्हारे मृत्युंजय सर से जलने वाले हैं वो बोलते हैं तीन साल चार साल में तूने क्या उखाड़ लिया, तो अभी तीन लाख पर ही वो उसका चैनल देख वो वन मिलियन पार कर गया। तो बेटा उनके चैनल पर पांच टीचर दस टीचर पढ़ा रहे हैं, हम अकेले हैं, लेकिन डिस्कवरेबल नहीं है, शेयरेबल नहीं है, तो कुछ कहीं ना कहीं कमी है। मुझे लग रहा है मैं मेरी साइड से मेहनत कर रहा हूं, मुझे सिर्फ पढ़ाना आता है, मैं पढ़ा रहा हूं। आप लोगों को बस सपोर्ट में चाहूंगा, चैनल को शेयर कर दो, वीडियो आते ही वीडियो को लाइक कर दिया करो, दोस्तों के साथ शेयर कर दिया करो, अपने स्कूल ग्रुप में, अपने कोचिंग ग्रुप में, अपने टेलीग्राम ग्रुप में आप शेयर कर दिया करो। बस इतना मैं आपसे चाहता हूं। बदले में मैं आपको साल भर डेडिकेटेडली आप लोगों के साथ काम करूंगा, आप लोगों को सब चीजें प्रोवाइड करूंगा। एंड अगर आप लोगों को जो लास्ट ईयर के स्टूडेंट हैं, जो क्लास 11th में थे, I am really sorry मैं आरंभ सीरीज कंटिन्यू नहीं कर पाया, उसके लिए तो मैं आपसे पूरे दिल से माफी मांगूंगा। लेकिन गाइज मेरी सिचुएशन उस समय लास्ट ईयर कोविड की वजह से खराब थी, फैमिली पूरी खराब, मतलब पूरा, मतलब आप मान के चलो ऑलमोस्ट सब कुछ डिस्ट्रॉय हो चुका था। तो मैंने क्लास 12th का तो फिर भी सिलेबस कंप्लीट करा दिया क्योंकि उनके boards थे, बट 11th वाले बच्चों से तो मैं माफी मांगूंगा। लेकिन मैंने आप लोगों को बिल्कुल टाइम रहते ये बता दिया था कि मेरी 2021 की सीरीज आप लोग फॉलो कर लो, उसके सारे वीडियोस अवेलेबल हैं। तो गाइज अब ऐसा प्रे करेंगे गॉड से कि ऐसा कुछ ना हो, प्रे करेंगे अपने अपने गॉड से कि हमें एनर्जी दे, हमें मोटिवेशन दे कि हम लोग लगकर पढ़ाई कर सकें और इस साल रॉक करेंगे। तो thank you so much, I am waiting. सात मई Class 10th यानी हमारे जुपिटर्स, हमारे क्लास 11th के जुगनू दो तारीख और पांच तारीख हमारे जैगवार क्लास 12th के तैयार रहे। Gravity Circle आ रहा है और आप लोगों का इंतजार रहेगा। Bye bye.